मुरादबाद पहुंची रामपूर की पूर सांसद और फिल्म अभिनेतरी जैपरदा ने आजम खान पर निशाना साथ तो ये कहा है कि वो हमेशा महीलाओं का अपमान करते रहते हैं फिल्म अभिनेतरी एवंपूर्व सांसर जैपरदा नहटा मुरादबाद में आज ती जोस सफ कारिकरम में मुख्य थीती के रुप में पहुंची यहां सपा सांसर आजम खान पर बड़ा बयान देते हुए कहा कि अकलेश जी आजम से बहुत प्यार करते हैं अकलेश जी समझते हैं कि आजम ही सब कुछ हैं अकलेश को आजम के लावा कुछ दिखता ही नहीं है अकलेश एक MP हैं एक पार्टी के अध्यक्ष हैं सपा कारिकरताओं को भड़का कर दंगा कराना चाहते हैं अकलेश आजम के दौरा अवेट टिपनी करने पर उनका समर्थन करती है अकलेश आप काबू में रही आपकी जो आसपास का शेत्र है आजम खान ने जो मुना किया है उसका सजा पाना जरूरी है आजम भू माफिया है और शिक्षा माफिया भी अब्दुल्ला आजम पर कहा कि जैसा बाप वैसा ही बेटा भाजपा सरकार आजम का गरूर तोड़ने को खड़ी है अखले जी का कामी यह है अखले जी हमेशा आजम से बहुत प्यार करते हैं और अखले जी समझते हैं कि आजम ही सब कुछ है उसके आलावा आजम के आलावा कोई दिखता भी नहीं है आज अखले जी को मैं यही बताना चाहती हूं कि आज उन्होंने जो काम किया है सारे कारेकरताओं को उन्होंने रामपूर के तरफ भगा के तो उन्होंने यह कहा कि रामपूर को घेरो और प्रशाशन को मजबूर कर दूँ इसका मतलब यह नहीं है कि मैं यह पूछना चाहते हूँ अकलिश कौन है एक MP है एक पाटी का एक अज्जक्ष है तो उससे काम चलेगा क्या लेकिन आज रामपूर में क्या करना चाहता है लोगों को कारेकरताओं को भढ़का के रामपूर में दंगा करवाना चाहते है क्या जो काम हो रहा है रामपूर में प्रशाशन से अकलेश का क्या तालूग है क्यों अकलेश दखलंदाज कर रहा है अकलेश हमेशा जो इंसान अकलेश राजनी तीम हुए अपने कुर्सी को संभालना चाहता है अपने कुर्सी को हडपना चाहता है बात यह है कि जब चुनाव के समय पर महलाओं के उपर टिपनी कर रहे हैं आजम खां महलाओं के उपर अभद्रशब्ध इस्तमाल कर रहा था तो उस समय पर क्या किया अखलेश आजम को समर्थन किया था ना पार्लेमेंट में रमा आज देवी जी को कुर्षी पर बैटने भर जो महिडा जो वहां पर बैठी हुई महिडा पर उन्होंने स्पीकर के ऊपर इस तरह का अबध्र शब्द इस्तमाल करने के बाद तो पूरे सदन एक होकर उनसे माफी मांगने के लिए बोला था तो वो मजबूर होके किया था तब क्या किया था अकलेश नी अकलेश ने उस समय पे भी आजम को ही उन्होंने समर्धन दिया था आज क्या कर रहा है आज क्या कर रहा है आज रामपूर में दंगा होने के लिए पूरे देश का जितने जो प्रदेश के जो कारिकरता कुछ लोग आये हैं प्रजा तो नहीं आया ना तो मैं यह पूछना चाहते हूं आकलेश आप अपने जो काभू में रहिए और लोगों के जो इरदगिर्द जितने जो छेत्र है उसमें आप धकलंदाज मत करो आजम जो गुना किया है उस गुना के लिए सजा पाना जरूरी है इसलिए कि वो भू माफिया है और सिक्षा माफिया भी है उनका अरवोप लगाए कि उन्होंने मदर्सा दोहस्त गराया था उसकी कितावे उनके अमिली है मदर्से में और अब्दुल्ला आजम उनके बेटे ने पुलिस से भी लड़े ते दो इसके दोरा है जैसे राजा वैसे प्रजा होते हैं जैसे पिता है वैसे लेटा भी है आज अखलेश जैसा है वैसे उसी तरह जो आजम के जो जो गुरूर को आज इस सरकार आजम के गुरूर तोड़ने के लिए खड़ी है तो मैं धनिवाद कहना चाहती हूँ कि ऐसे कोई भी हो चाहे आजम को कोई भी और भी हो जो अगर गुना करते हैं और सजा पाना ही जरूरी है तो आज मैं इतना ही कहना चाहती हूँ कि अब्दुल्ला भी वही रास्ते पे जा रहा है और जो पुलीस अपना काम कर रहे हैं और जो धरोगा है अपना जो बुक्स पाया गया है वो बुक्स को रिकावरी कर रहे हैं वो समय पे ये लोग बाधा डाल र मैं रिपोर्ट आ रही है कि जो राम जी इनिवर्स्टी से 2000 किताबे गाइब हुई थी वो जोहर इनिवर्स्टी में पाई गई है इस पे आपका क्या कहना है तो मैं वही बोल रहे हूँ कि जो किताबे कई पुराने किताबे हैं जो हेरिटेज है हमारा उन किताबों को जोहर इनिवर्सिटी के अंदर जो उनके मुंताज लाइबरेरी में पाया गया है और उसमें मूर्तियां भी जो पुराने जो हेरिटेज मूर्तियां भी पाया गया है तो इसमें पोलिस अपना काम कर रही है और इनको इसने जा सारे जो बुक्स चोरी करने पर इनको अगर नाराजगी क्यों जता रहे हैं मेरे को समझ में नहीं ही आ रहा है हम लोग उमीद रही कर रहे हैं रामपूर वाले ने उमीद रही थे कि आजम ऐसा भी काम कर सकते हैं